जो पिछली सरकार थी, उसने हर चीज में जनता पर बोजी डाला है। जिन व्यक्तियों की रिजिस्ट्री हो चुकी है। रिजिस्ट्री के बाद उनके इंतकाल नहीं हो सके। तो किस परकार के ये लोग कार्या करते रहें, ये सब के सामने हैं। 27,000 के क्रीम निशान देई हैं। और कितने पार्टीशन के ऐसे मामले हैं, जो कई सालों से हुई ही निपारे। कारण ये है कि पिछली सरकार ने जनता पर सब चीज का बोज डाला। और जो जन्मंच की बात करते थे। अब उनसे सवाल ये पैदा होना होता है कि आपके इतने जन्मंच हुए। उन जन्मंचों में क्या इंतकाल के काम भी नहीं करवा सके। पार्टिशन के काम भी करवा नहीं सके। डिविजन के काम नहीं करवा सके। कैसे 27,000 मामले इंतकाल के रहे गे। तो जन्मंच किस परकार का जन्मंच था जन्तों को शुविधायनी उपलब्द करवा सकी। तो पिछली सरकार ने जन्ता को ढगा था। जन्मंच के नाम पर लोगों के कार्या करने को कहते थे लेकिन जन्मंच के नाम पर उन्होंने कार्या नहीं किये इसका उधारन आपके सामने ये इंतिकाल के 25,000 मामले आपके सामने पड़े हमने राजस्व कानून में परिवर्तन किया है और सब लोगों के सिहोक से हम पार्टिशन भी जल्दी करवाएंगे और जो ढमार्केशन कई सालों से फची है उस पारे में भी नियमे में परिबत्तिन करेंगे इकेज का हम मंडी से शुरुआत कर रहे है कुलू से शुरुआत कर रहे है और लोगों को जो आपदा परभावी लोग है उनको रहात पुंचाना ही हमारा मुख्या मकसद है और उसके बाद और जो रिस्टोरेशन के कारिया वो करना हमारा उदेश है अभी तक केंदर सरकार से कोई रिलीफ नहीं मिला है जो हमने कलेम किया जो कलेम का मिलता वो भी नही रास्टे आपदा तो गोशित हुई नहीं और भारते जनता पार्टी के इन लोगों ने विधान सावा में चुने भी लोगों ने वहां जो रास्टे आपदा और स्पेशल रिलीफ पैकेज की हमने बाद की ती उसमें भी सरकार का साथ नहीं दिया तो जनता के साथ कैसे whether or ला परिशद के लोगों से हमने बात की है और जिला परिशद के लोगों को समझना चाहे कि उनका पहलास भाग जो है ब्र्जर का स्टेट करिडर के मर्जर का उसको कर दिया गया और जब प्रस्तितिया अच्छी होगी तो इस बारे में विचार्यमार्य की चाहेगा